जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Union Public Service Commission ने नेशनल Defence एकेडमी और नेशनल एकेडमी सेकंड 2024 की exam notification को पब्लिश कर दिया है। तो इस नोटिफिकेशन में इस एग्जाम से रिलेटेड जितने भी डिटेल्स हैं उसको आज हम के सेशन में जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। UPSC यानी कि Union Public Service Commission साल में दो बार NDA के एग्जाम को कंडक्ट करवाती है और इस बार 15 मई 2024 को NDA सेकंड 2024 एग्जामिनेशन की नोटिफिकेशन को पब्लिश कर दिया है, जहां पर आप सभी defence aspirants army, navy, air force के इस अपने नोटिफिकेशन को भर पाएंगे और इन सभी फोर्सेस को प्रेफरेंस दे सकेंगे। इस बार NDA का 154th Course रहेगा, वहीं पर Indian Naval Academy का ये 116th Course रहेगा, जिसकी date of training commencing second of July 2024 से आपकी स्टार्ट रहने वाली है और अब इसके नोटिफिकेशन को पब्लिश कर दिया गया है। हम सभी जानते हैं कि भारत की सबसे बड़ी और दुनिया की सबसे बड़ी joint training services academy NDA Khadakwasla Pune Maharashtra में है और यहाँ पर सभी जितने भी गर्ल्स और बॉयज कैंडिडेट्स हैं NDA के एग्जाम के थ्रू जो है भारतीय सेनाओं में अधिकारी आपका बनते हैं। तो अगर हम सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया की बात करें जो कि रहती है एज एलिजिबिलिटी की, तो इस बार डीओबी आपकी दी गई है सेकंड सेकंड जनवरी 2006 से लेकर फर्स्ट ऑफ जनवरी 2009 के तक। अगर आपकी डीओबी इनके बीच में लाई करती तो आप सभी इस एग्जाम की एज एलिजिबिलिटी के क्राइटेरिया को फुलफिल करते हो। वहीं पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो यहाँ पर कहा गया है कि candidates who are appearing in the class twelfth under the 10 plus 2 pattern of school education or equivalent examination can apply for this examination, जिसमें आर्मी विंग के लिए 10 plus 2 equivalent examination, naval wing के लिए 10 plus 2 equivalent with PCM physics chemistry math, इसी तरीके से NDA एयर विंग और नेवल एकेडमी की ये आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहनी चाहिए। इस बार की वैकेंसी की बात करें तो पिछली बार की तुलना में चार वैकेंसी को आपका इंक्रीज कर दिया गया है। NDA में आर्मी के लिए 208 वैकेंसी है, जिसमें 208 में 10 इसमें इंक्लूडेड है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। Navy में टोटल 42 वैकेंसी, जिसमें 6 वैकेंसी फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। तो फीमेल कैंडिडेट्स को काफी आपका टफ कंपटीशन देना पड़ेगा, तभी वो इतने कम वैकेंसी पर कंप्लीट आपका कर पाएंगी। Air force में अगर आप फ्लाइंग में जाना चाहते हैं तो उसमें 92 वैकेंसी है, 92 में 2 वैकेंसी फीमेल कैंडिडेट्स को दी गई है। वहीं पर ग्राउंड ड्यूटीज टेक्निकल में 18 वैकेंसी टोटल है और इसमें दो वैकेंसी ना, यानी कि 16 लड़कों के लिए, दो आपकी लड़कियों के लिए। ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक में टोटल 10 वैकेंसी और इसमें दो वैकेंसी आपके फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। ऐसे Defence एस्पिरेंट जो कि नेवल एकेडमी में जाना चाहते हैं, जिसमें 10+2 कैडेट एंट्री स्कीम शामिल है, तो 34 वैकेंसी है और इसमें 5 फीमेल वैकेंसी आपकी आती है। तो इस प्रकार से टोटल 404 वैकेंसी है। इस पे आपको कॉम्पीट करना है और आगे बढ़ते जाना है। बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो आपका एग्जाम टोटल 5 फेजेस में होता है। पहला फेज रिटन एग्जामिनेशन रहेगा, दूसरा रिटन को क्वालिफाई करोगे तो आप SSB Interview के लिए जाओगे। 5 डेज के SSB Interview को जैसे ही आप कॉन्फ्रेंस इन हो जाते हो तो आपका मेडिकल टेस्ट होगा, मेडिकल के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिर आपकी merit list, final merit list जारी की जाएगी। फाइनल मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम आ जाएगा तो आप अगले साल जुलाई बैच के ट्रेनिंग एकेडमी में जाओगे। इसीलिए हम कह रहे हैं कि चाहे SSB Interview की मास्टर ऑनलाइन कोर्स हो या फिर SSB CrackExams का NDA का रिटन कोर्स हो, अपनी तैयारी करने के लिए आप हमसे जुड़ें। लाइव क्लासेस हमारी थर्टीन्थ मई से स्टार्ट हो चुकी हैं, तो फटाफट आप सभी एडमिशन लें और अपने आने वाले NDA एग्जामिनेशन की तैयारी अच्छे तरीके से करें। NDA सेकेंड 2024 के एग्जाम का अगर हम पैटर्न देखें तो इसमें टोटल 2 पेपर्स होते हैं, पहला मैथ का और दूसरा जीएटी का। मैथ में नंबर ऑफ क्वेश्चंस 120 पूछे जाएंगे, टोटल मार्क्स 300 के, marks for each correct answer 2.5 रहेगा मैथ में, और अगर आप गलत करते हो तो सही वाले में से 0.83 मार्क्स आपके कट कर लिए जाएंगे। जीएटी की बात करें तो जीएटी में आपका इंग्लिश का सेक्शन रहता है और जीके का रहेगा। तो देखिए टोटल जो जीएटी में क्वेश्चंस रहेंगे वो 150 रहेंगे, 150 में से 50 इंग्लिश का रहेगा। हर एक करेक्ट आंसर के लिए आपको 4 मार्क्स दिए जाएंगे, तो इस प्रकार से इंग्लिश का 200 मार्क्स का हो गया और निगेटिव के लिए 1.33। वहीं पे जीके में 100 क्वेश्चंस, आपके टोटल मार्क्स इसमें 400 और निगेटिव मार्किंग इंग्लिश की तरह ही है। पेपर आपका ऑफलाइन ऑब्जेक्टिव मोड में 2.5 आवर्स दोनों ही पेपर्स के लिए ढाई ढाई घंटे यानी कि 5 घंटे का आपका एग्जाम है। निगेटिव मार्किंग है और अपनी आ, हिंदी इंग्लिश में आपके पेपर इसमें क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। ठीक है, तो आप सभी अपनी तैयारी बेहतर करिए। सिलेबस के बारे में बात कर लें तो इंग्लिश के सिलेबस में spotting errors, antonyms, synonyms, vocabulary जिसमें ईडियम फ्रेजेस आते हैं, sentence improvement, sentence completion, filling the blanks, cloze test, ordering of words, ordering of sentences, comprehensions और भी अन्य। और हमारी इंग्लिश की फैकल्टी अनुराधा मैम ने नए सिलेबस के बारे में भी आपको जानकारी दी है कि इंग्लिश के सिलेबस में और और क्या चीज़ें आपकी इंक्लूड हुई हैं। तो जब आप हमारे कोर्सेज में एडमिशन लोगे तो वो आपको और भी अच्छे तरीके से बताएंगी, पढ़ाएंगी। जीके अगर हम बात करें तो जीके में काफ़ी वास्ट है, जिसमें जीके जीएस दोनों हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी इनका रहेगा।
50 क्वेश्चन लगभग इनसे आ जाते हैं। इसके बाद अगर आप जीके की बात करो, geography, history, Indian polity, economics के हमको क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं, current affair, defence current affair, static GK, इनसे क्वेश्चंस काफी पूछे जा रहे हैं। मैथमेटिक्स सबसे इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम के लिए, जिसमें क्लास ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड की algebra, matrix, determinants, trigonometry, 2D, 3D, analytical geometry, differential calculation, integral calculus, vector algebra, statistics and probability, trigonometry, यहाँ से क्वेश्चंस आपके आएंगे। तो काफी अच्छी तैयारी की आपको जरूरत है। समय कम है, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ठीक है, चार साढ़े तीन महीने हैं। साढ़े तीन महीने में आपको अपने NDA के एग्जाम के सिलेबस को पूरा करना है और आपको अपनी तैयारी करके जो है इस एग्जाम में जाना है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लें, नोटिफिकेशन फिफ्टींथ मई 24 को रिलीज हो गया है, स्टार्टिंग डेट भी यही है और लास्ट डेट अप्लाई करने की फोर्थ जून 2024 की रखी गई है। आपका एडमिट कार्ड आपके एग्जाम के टू वीक्स बिफोर रिलीज कर दिया जाएगा और एग्जाम डेट फर्स्ट सितंबर 2024 की है। साथ ही साथ बात करते हैं रिजल्ट की, तो अक्टूबर नवंबर मंथ में ये आ जाएगा, ठीक है। अब कैसे आपको अप्लाई करना है, तो upsconline.nic.in की ही वेबसाइट पर आपको जाना है और कहीं नहीं जाना है ना, वहां पर जाकर आप अप्लाई करें। बात करते हैं NDA Exam के कट ऑफ की, तो अभी हाल ही में NDA फर्स्ट 2024 का जो फाइनल कट ऑफ आया था उसमें ये कहा गया था जो आर्मी, Navy, Air Force है उनका नंबर ऑफ रिकमेंडेड कैंडिडेट्स 519 थे। Minimum qualifying standard at the written stage out of 900 360 आपका गया था और marks secured by last recommended candidate आपका 720 था। तो 360 के तो अब रहना ही रहना है। आप अपनी कोशिश करिए कि आपका 450 प्लस आए, तभी तो आप फाइनल मेरिट लिस्ट में आओगे। इस तरीके से इस साल भी NDA फर्स्ट का पेपर हुआ था, ठीक है, जिसको हमने कहा था कि इनका भी आपका जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ 350 से 360 के बीच में रहना चाहिए। हो सकता है कि 360 भी आपका चला जाए। 25% मार्क्स आपको सभी सब्जेक्ट्स में पेपर में लेना है, सभी सब्जेक्ट्स में लेना है, तो ये भी बात का आप ध्यान रखिएगा। और इसीलिए हम कई बार कह रहे हैं कि आप सभी अपने SSB Interview की तैयारी हमारे ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर जुड़कर जरूर करें। सबसे ऑथेंटिक ये प्लेटफॉर्म है जहां से सैकड़ों बच्चों का आपका सक्सेस उन्होंने प्राप्त की हुई है। SSB Crack Exam आपके NDA सेकेंड 2024 की तैयारी कराना हमने शुरू कर दिया है, तो उस कोर्सेस में, उस बैच में आप एडमिशन ले लें जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। वॉर टेन कोड का यूज करें जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिल सके। जय हिंद।
अगर आप एक Defence एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSB Crack Exams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।